स्वाध्याय टीवी डॉक्टर बाबा साहिप अम्बेडकर ओपन युनिवर्सिटे एक नौन पात्र अवलोकन छे के स्वाराज पहला बारत मां जेटला सिक्षन ना प्रियोगों थेया छे एटला स्वाराज पच्छी न थी थेया शूं गांधि जी रविंद्रनाथ शूं श्री अर्विन के बिजा अनेक लोको दे आनान सहरस्वती ने बिजा अनेक ये बदाय जे प्रियोगों के रहा एमा गुजरात मां जे बहुत नौन पात्र प्रियोग करनार एक प्रियोग वीर केलवणी कार ते नानाभाय भट्ट ये नानाभाय भट्टे जिवन भर केलवणी मां समर्पन केरू केलवणी जाने यमना उपाष्य देऊ तो येटले केरवणीने माटे येमने जे प्रियोगों केरा, केरवणीने माटे अनेक प्रकार्न ना विरोधो स्वन केरा, ये बधानू आलेखन, येमने साथियो ना केवा थि, के नानाभए तमे तो जीवन भर आबदू काम केरू, पड़ पच्छीनी पेढ़ी ने आबधानू परिचे क्यों रिते थर्षे, येमने पोतानी आत्मकथा लेखे, जीवन ना बिलकुल उत्रार्थमा, अने ये आत्मकथानू नाम पन बहुँछ विशिष्टा चे, गड़तर अने चणतर, आम तो बहुँ नजीक ना शब्दो लागे चे, पान येमने एक सुचन चे, के ज तर ऐ्ले के संस्थानू चणतर थत्व जये, संस्था विश्टर थी जये, संस्था मोटी थत्व जये, संस्थान अनेक विभागों शरू थाए, तर तर अने स्थापनार, येने चलावनार, जे संचालक और नियामक, मुख्यमाणस हो जये, येना आत्म तत्वनू पन करवो जीए। एक जिगे यह मने बहुँच सरस्क्यू छे। के संस्थानो दे जेम जेम मोटो थो जाए। तेम तेम एनो आत्मा पन मोटो थो जीए। आ अर्थमा यह वी एक असाधान आत्म कथा छे। के जे केवने कार्नी आत्म कथा छे। एक कर्णी कार्नी अनुभह कथाथा. एक कर्णी कार्ये प्रयोग क्यों करे जा। तो यह संस्थानो विकास क्य जेम वामनना त्रण पगलाा आता यह sera साथिय। नानाभाय पण एना जीवन मा त्राण संस्थावनी स्थापना करी। ए बधानु जे अनुभव रसित बयान छे। अत्यंत रसिकृते अने उमाशंकर जोशिये नानाभाय माटे एक बहुच उत्तम अवलोक नापुचे। के नानाभाय ना जीना जीना जीवन व्यवहारों मा धर्म जीवननु व्याकरण प्रगट्थातु तुदू। आ बहुच अगरू होए छे। एक मानस संस्था उभे करिदे, मकानों रचाए जाए, ग्रांट मढवा मांडे, ए शेलू छे। पन एक मनुष्य एक संस्था ने पोताना आत्मविकास नू मध्यम बनावे, तो ए संस्था के भी होए। एनू बयान ते घडतर अना चणतर मां थेलू छे। ए अर्थमा आत्मकथा नी बहुच मुटी विशेस्ता छे। कान के गुजराती साहित्य मां नर्मत्ती आत्मकथा नू प्रारम थयो, पन मात्मा गांधी नी आत्मकथा आयवा पची एक धौरण बन्दाय। के एमा सत्य केटलू सचवाय। ए लखनार पुर्वग्रहतित प्रेरित्तो नथी ने। ए लखनार पोतानों बचाव नामू तो प्रगट नथी करतो ने। एक केवर पोताने अहंकानी लिलावतो प्रगट नथ करतो ने। आ एक धौरण उबू थे। उपरान तेक आत्मकथा ना स्वरुपनी पासे आपनी अपेक्षा होई छे के आत्मकथा प्रेरक बन्वी जीए। येनी जे नबडी बाजुओ जीवन नी छे येनी संचालक नी जे भूलो छे संचालक प्रारम मां अमुक मर्यादा ये बधा मां थे आपनने बोधपाट मिलाये छे। अन्ने जे ये येने सफ़डता मेडवी, जे येने साहस्कर्या, ये मां थे पच्छीनी पेडिना अनिक केल्वणिकारो, शिक्षको, विद्यार्थियो, वालियो, निति-निणायेको आ बधाने प्रेर्णा मिलाये छे। आ प्रेरक्त ये आत्मकथानो बहुज मूटो गुण छे। गांधिजीनी आत्मकथा मांचो, ननाभाय नी वांचो, रविशंकर माराद नी वांचो, बिजया कोई पड़नी। अपने एक वाचक तरीके मा रस्पड़े छे, ते जीवन नी प्रेहना मिलाचे एने कारणे। कारण के आत्मकथामा आत्मनिरिक्षण और सच्चाय, सत्यनो अग्र, ये बहुज नौनपात्र होए छे। आ आर्थमा नानाभाय नी आत्मकथा, नानाभाय भट नी आत्मकथा, ते बहुज गुजरात नी जे नौनपात्र, महात्मा गांधि पछी नौनपात्र आत्मकथ करा हो चे, य़ेमां एमनु स्थान छे, अवे, इक बिजी रित पण आने आपने तपासी शक्क आ केल एक व्यक्तिनी कथा होगा छ दां व्यक्तिनी कथा नथी, एक संस्थानी कथा छ डाता क्य व्यक्तिनी एक लेके के डोणीने केविरते एक मनुष्य जुए छे एने आचरनमा मुके छे एना प्रियोगों करे छे इमा भूलों करे छे भूलों ने सुधार्तों रहे छे एनी एक प्रबोध कथा छे आए ए अर्थमा घर्तरने चनतर बहुत नौन पात्रा आत्म कथा छे एक तरफ दक्ष्णामुर्ति देव नी उपासना छे दक्ष्णामुर्ति देव शंकर नू चीर युवान युव रूप छे एक युवान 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 यु घुरु बोले एन इकरता एना जे जिवे एना जीवन नी असर वधारे थायाए चे। आ केवनीनु रहस्या चे जे नानाबै नी आत्मकत्तामा प्रगट थाया हूँछे। एटले नानाबैनो जे संस्था संचालक है एनो अद्यात्मिक विकास अने संस्थानों विकास ये समांत रेरी चालवा जुले, ये औहमा थी अपने सम्झयाए। आ बहुझ अहरू होें, कि एक संस्था श्थापप, ये शं सच्था चाले, ये संस्था डिग्री आपि, ये शंस्था मा बढ़ी नविद्धियार्थि, पर नौकरी मेलें, आ बदू प्रवाण मा शयल हुँचे, पढ। आ विद्धियार थी उत्तम मनुष्य केम बने, एक उत्तम नागरिक केम बने, ए नानाभाई सामें छे, यमनू लक्षा आछे, तो आवा नानाभाई केम थेया, आवेव जीवन धिये, यमने केम मेडियू, एक विजुपन, एक विगत तरीके पड़े महत्वनू छे, के आ पहला न हमनी कत आ हए, यह नानाभाई आवा केम थेया, एने जो आपड़े समझीए तो नानाभाई आमज बरते, क्यो वार्षो होतो, जमके एमना पिता, एमना, दादा, आवेदा क्यो वा प्रकांण ना मान सहाता? यह जो समझीए, तो नाना भाई आवा केम हिसे इसमझा आप आर्षव पांड किट्लों बदो नेड़ना एक बनतो होतो, चोटा भट बहुत सरफ भागवत कथा करता था, पची भावनगर ना दीवान गगा भाई है, यामने एक धोतियो आई पू, रेश्मी है तो, पचीश रुपिया ए जमाना ने किम्मत थे, चोटा भट ने आवा मोटो कथाकार, आवा मोटो संस्कृत नो जानकार, अने जैने एमने दोतियो वेची नाखे बजार मा, पचीश रुपिया लोही लिदा, पण रात्रे पोता ना पत्नी चंदुबा ने उठाडी ने के, मारू उच्वमीन आमा देह पड़ी जेश्य, एमना पत्नी ने भूलतो करी, पण जागरूती पणावी, के मारे आउने करो जीए, एमना वड़वा त्रिकम बापा, पावनगर राजना चारे हाथ, बहु मोटा वईद था, पावनगर ना माराजये, एमने एक तामाना पत्रा उपर लखिया प्यू, के आटली जमीन, आटला खेतर, तमने हुँ दानमा आपू छो, त्रिकम बापा ये ना पाड़ी, ना, अना शू के छे, आतमे जो भाषा, आजे आत्मविश्वास, मारा जाने पना आउँ कई शकाए, तमारे मारा चोकराने ब्राह्मन नतिरे आदेवा, तमेने वटलावा मागो छो, मारे आ जमीन ना जुए, प एक वार येमने एक जैन मुनी ने दवाकरी ने साजा के रहा, बदा जैन श्राव कोई भेगा थाई, ने येमने बे कड़ा स्वनाना बेटाय प्या, त्रिकम बापा तिया थी निकली निलकण मादेवना मंदिर मा जै, आनने मादेवना चरण मां बे कड़ा मुंकी दीता, क आ जे जागरूती, आ जे मुल्यनिष्ठा, आ जे जीवन, साद्गी बेरा जीवन ना सत्वनों ख्याल, येमा थी ननाबय आविरिते केडवाय आचे, आ वार्षो ननाबय ने मड़ैलो छे, येमना पत्नी, अवे एक आड़े, बहुष आथी लगबग 110 स्वरस्परानू च कई कराए, ये ख्यालत नो तो, येमना पत्नी नाम शीव भाई, शीव भाई ने ताव आयो, पन घरमा वहुए कायम दड़ूँज जुए, गंटिए, नाना भाई ये कहू, आजे हुँँँदड़िश, आख्खा घरमा हो हाथ हैगे, आख्खा घर ने इतलो बदो आगात पन नाना भाई ये कहू, जो शीव भाई ने ताव चे, तो दड़ूँवानी जरूर चे, काण के गेर-गेर घर घंटी चालती तीने येमा थी लोट मड़ दो, पन तो हुँँँद़िश, एक बिजो जेवो किस्व चे, नाना भाई केम आवा थे, आन्ने आ जोवा जे हु आ सोजो आविग्यो, वहिद राजे कहू के केड़ू बांशोने पाकी गेलू केड़ू, तो हा सोजो उतर्षे, अवे वहु माटे पैसा खर्ची ने एक केड़ू लवा एज ख्याल नो तो, एज जमान नो तो, नाना भाई कहू के केड़ू लाविए, तो केना वहु माटे पूताना जुडावेची एमा थी शिवभाई माटे केडू लाया केडू बाइंदियू और शिवभाई ने सारू थयू पन नाना भाई नोंदे छे आत्मकथामा एक मैना अमारा घरमा क्लेश चालियू मारा बा, बापुजी, दादा, दादी, बदा कुटम भी जनो बाद धाये गम्मे एकलो संब्लायू पन नाना भाई डग रहा आ महत्वनू छे के वरिते नाना भाई तेयार थया शिवभाई ये तो एक अजो तो ए उम्मर नानी उम्मर लगनो था शिवभाई आव्या अने य तोमारा जया मित्रो छाने यह युज्यमानचो नठी, यह सारा मानचो नठी गणती, तमे एनी संगत छोडिदो और नाना भाई यह मित्रो छोडिदा, आज ये जागिरूती छे विजी बाद विद्यानी उपास्ना के वी नाना भाई मुंबई मा बनता ता यह मेनू करता विद्यानी उपासना चे नाना भाई ने शेक्षपेर बोज गमे शेक्षपेर नाटको बोज गमे नाटक मंडली मुंबै मा आवी हवे नाटको जो जोवा होए तो ये वकत ने फी पन त्रीश रूपिया आती शू करू नानभाय नक्के करू हुँँ शेक्षपेर ना नाटक जोईश अन्ने येने माटे बे मैना सुधी एक टंग एमने खाजा खावानू एक टंग नो करन्या पैसा बचाएगा पन त्रीश रूपिया खर्ची अन्ने शेक्षपेर नाना नाटक चुया आ प्रकार नी येमने जे विद्यानी उपास ना आती येटले के शुरूत यग्न जीवन ना छिल्ला वर्ष सुधी नाना भाय सतत मांत ता येमने पातला गाडा मा इवा इवा विज्ग्नान ना पुष्टक वाचे तो कोई के पुछिऊ के तमा विज्ग्नान ना पुष्टक के मा बाचोँछी। तो के के हुँ आइंस्टाइन ने एटला माटे वाचू छू, के आइंस्टाइन अने अध्यात्म इभी क्या इनो मेड़ छे, आ जीवन ना छेल्ला वर्षे आइंस्टाइन ने वाचे मानस, आ शुरुत यग्नमा थी, एटले जुगत्राम्दवे कहुतू, के आनन्शंकर ते नानाबय बढ़ छे, आ अर्थमा एक उत्तम शिक्षक होए, तो क्यो होए, एक के विल ते घड़ायो होए, एक के वे विद्यानी उपास ना करे, ए नानाबय नो जे घड़तन्नो काड छे, एनू आपने आएक चित्र जुयू. नानाबय ने खुबी यह आती, के जीवन धे विशेनी स्पष्टतामने घड़िवेली मढ़ी गये छे, एमनी पोतानी जागरूती, एमनो अभ्यास, जीवनने जोवानी, एमनी तयारी, जीवनने जेरिते अलोकन करता था, इतले के पोतानो स्वधर्म के हो छे, क्या स्वध स्वधर्म माटे ए जीवन जीवा मागे छे, एनी स्पष्टतामने विली आविगे छे, एटले जारे एमे थे ने आया मुंबई थी, औने भावनगन्ना माराजाने मिल्या, पटनी साहिबनी निकटा था, तो के के मारे प्रात्मिक शाड़ामा काम करूँ छे, एमे थे लो म मानस प्रात्मिक शाड़ामा काम करे, कान के मने खबर थी, के जो मारे मनुष्यत्वनी करवी होए, मानस मारे जे उत्तम गुणों छे बार लाबा होई, तो मारे मुड थीज, प्रात्मिक शाड़ा थीज काम करूँ जी, पन बहुत सकत विरोध थे, प्रात्मिक शाड़ाना शिक्षो कोईज भावनगर्ना शिक्षो कोईज इतलो बदो विरोध करियो के नाना भाय प्राथ्मिल्षण मत नहीं जाओवा जुए एतले ए मववानी आईश्कुल ना अचारियत है लगबग एकाद वरस काम करियो औने पच्छिपटनी साहब ना के वाथी ए भावनगर्न आ नाना भाय ना वर्गो भरवा माटे जे ए विशे ना लिदो विद्यार्थि आविने बैसता अध्यापको आविने सांबड़वा बैसता निवडेला अध्यापकता एक बिजिरीत पणा आने जोवजी ए जमाना मा जारे एक रुपिया मा आखा गर्ननू बदो खरिदी श चेकातोतु इतली सस्ताइना जमाना मा नाना भाय ने कॉलेज मा अडिसो रुपिया नो पगार मड़तोतु पन नाना भाय जोयू के मारी समय जे भणवा विद्यार्थियो आवे छे यमने पोतानी कारकेर दीनू उपडियो छे आमाथी केवी नौकरी मड़शे आमाथी जमाले-गले जे बधाने आकर्शन छे ये विद्यार्थियो ने पोते सारो मानस्थ शेके नि अने तो केपडी न थी एमाँ ये रस्पण wei अमा थे एमनु चिन्तं चाल्यू, आमा थे एमनु मन्थन चाल्यू, अने नणा भैने थायू, के जो विद्याड थे नुँ घरतर करुऊ है, तो मारे चात्रालईनी थापना करवी जिये। ये वक्त बोर्डिंगो होती, आखा गुजरात्मा बोर्डिंगो होती, चात्राली यो नोता, ये बोर्डिंगो रेवानी अने जम्मानी सगवड आपतीती, पन ये बोर्डिंगो चारित्र घडतर करवानू काम करती नोती, ननाबाई नोतो ये उँ चात्राली करूँतो, एक आएक बहुन नवाय भरियो छे, अकासमा छे अपन बहुत सूचक छे, के नाना भाई नी नाना भाई ये भावनगर ना जे रेल्वेस्टेशन छे, येनि बाजुनी एक धर्मशाड़ा मां छात्रा लाई शरू पेरू, ये मने समझाए गेऊ, मात्र रोडबे वर्ष मां जे, के हुँ बे घड़े नहीं चड़ी शकू, मारे जो आ विद्ध्यार्थियोना चाहित्र नू घड़तर करू होए, तो हुँ कोलेज में अपन काम करू, और मात्र चात्रा ले चलाओ, ये शक्क्य नहीं बने, ये तले नाना भाई ये, कोलेज मां राजनाव मां अपनु नक् करेश, कुटुम्मा, नात्मा, गाम्मा, बद्ध्य आहा कार्थेग्यो, आनना भाई चू करेशे, कान के ये प्रतिष्टित, पदवाली और पगार वाली नौकरीज मलवी दुल्लबती, और नाना भाई तो खरेकर अध्यापक अताज, निवडेला अध्यापक अताज, अन अतले भावनगरना महाराजा भावसी जी ये मने बुलाया, अने ये मने कही हूतु, नाना भाई नोदेव छे, मास्तर फरिवार नोकरी लेवा आओ, तो हूं आपीश्ट नहीं, अजी फरिवार विचार करी जो, जे राजनमना कागड़ी आचे लेजाओ पाछा, नाना भा ये पच्छे ये मने विचार ना करो, ये मने कॉलेजनी नोकरी छोडी, अने ये पहला दक्षिनामुर्ती भवन, ये मात्र छात्रा लेयोतु, ये पच्छे विद्ध्यालाई पन प्रस्थाप्त ना करी, उगणी सोने दसम, आज थी एक सोने पांच वर्ष पहला, आज जो ये पहला ये मने आ प्रारम करो छे, के चारी तर घड तर करे एज साची करें। ये तले हाका इसालुनो तुं, पैसा नाथी। मकान नाथी। साथिदारों नाथी। अने छता ये मने प्रारम करो छे। एक पोता नी आत्मकथा में लख्यू छे के शरुवात ना दिवस्वमा केवी-केवी जवाबदारी भागेया दिशु यह में लख्यू छे कणिवार्तो, गुरुवपती पणु, शिक्षक पणु, कोठारी पणु, रसोयो पणु, ठामवासन माननारी बाय पणु यह में बनियू छे अन्ने आ तमाम काम ने अंते रात्रे दक्ष्णामुर्ती ना कारकून थे नमे इसा बोले क्या छे अन्ने शेट थे ने सही ना बिलाड़ा पन तान्या शिया। अ तमाम काम ने करवाना आता है। शरुवा आत्मा पद्धती विशेनी, धिये विशेनी इस्पचता आती, पद्धती विशेनी नोती। तो यमनो संस्कार, ते रुडिचुस्त, ब्राह्मन कुटुमनो उतो, यमना गुरु, नत्थुराम शर्मा, बिलखाना, यमनी पासती जे हिंदु धर्मना प्राचिन बता परंपराना ख्यालो होता, ये लईने यमने प्राहरम करेलो। आ एक जोवा जेवुचे, के आ मानस्तनो प्राहरम क्या थीचे, अन्ने केवरिते जाने के एक पची एक एक पची एक शिखर नुँ आरोहन करता गया से जिवन मा, आ नानाभाई नी आत्म कथा एक व्यक्ति ना आरोहन नी आत्म कथा आशे, ये पने ये द्रिश्टी ये नानपाद्रा से, शरु आत्मा तो थोड़ाक उडखिता, मित्रो एना बालको जता, पची दक्षिनामुर्ति नी श्थापना थे, ये दक्षिनामुर्ति नी स्थापना पची विच्तार थे्यो, मोटिछ शंस्था थेत, त्यारे पन च्वाट्राल है उपरम्ये ये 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 इटलू ध्यान आत्यो, अने के विरी ते प्रारम थयेलो, कोईक विद्धी आर्थी मोड़ा उठें, कोईक व वामा आऊ तो, कि आजे तने दूद नहीं मले, आजे तने घी नहीं मले, चोपडेली रोटली नहीं मले, आजे तने बीजु खावाणू मलस्ये, पन शाक खावानू नहीं मले। शेनमाटे आकरता था, जमके सवारे बदा विद्ध्यार्थियों गुरु तरीके अमने प्रणाम करे, गुरु पुजा थाए, अब अध्याज प्राचीन परंपरा थी अमने स्विकारेला, इवा धोनों थी अमने प्रारम करेलो, यहमा एक प्रेमशेंकर, भड़कवा अगाम ब्राह्मन, यहना बेपुत्रों दक्ष्णामुर्ती मां भड़े, अने यह मळवा आएगा, आविने नना भईने के, बदा यहनु नाम, आक्कु नाम तो मुळ नाम तो नुरुष्वी प्रसाद, पच्छी टुकु रूप थेगियो, बदा यहमने प्रसाजी ने नामे अने यहमा भूल पड़े, कोईक विद्धियार्थी प्रात्ना मोड़ो आयो है, कोईक संध्यानी अंदर जराक बराबर नहीं करू है, तो यहने फाइन था तो, दंड था तो, तो तमे आ फाइन करो छो, अने आविरिते, शाक के दूद के गीना फाइन करीने, तमे आ विद याग माथी आ विद्धियार्थी होशे, मारे मारा पुत्रो धर्मनो एक कक्को न जाने ने तो चाल शे, पन आ मारा पुत्रो तमारा के मुटाबाई जिवा थाए, इतला माटे मैं बणवा मुक्या चे, आ एक वाली नू वाक्य, नाना बाई उंगी न शेक्या, यहमने अं साचो शिक्षक ते आत्मा निरिक्षण करया वगा रहे शक्तो ना थी, पन आत्मा निरिक्षण करे यह आत्मा परिक्षण पन करे, आत्मा परिक्षण पन पुर्तू ना थी, पचि आत्मा शूधन करू जिए, आ उत्तम शिक्षक करया वगा रहे शक्तो ना थी, नाना बा पढ़िक्षाना पढ़िणामों हरीफाय अब अब धानों यमने बैश्कार करें। येटलोने आखा गुजरातमा पड़े ये वात यमने वारंबार कया करें। चो के यमना गुरु हता नत्थुराम शर्मा येणवे संस्था उभिकराम मदद करें। ये जमानमा दर वर्षे 5000 रुपया ही मदद करता। ये गुरु एक वार कवी कांत दर गुरु पुर्णिमा ये बदा विद्ध्यार्थी हो साथे गुरु पुजन्नों करेकम राखता। कवी कांत आएवा एक दिवस हाथ मा डंगो रोलेने। प्रसाथ जी आ गुरु तमारा आखे। तमारे घेर येमनी पुजा राखो। बदा विद्ध्यार्थी होने क्यम फरज्यात पुजा कराओ छो। ननवाय तरत जागरु थे गिया। अने एमने गुरु पुणि माने दिवसे गुरु नी पुजा करे पन पुजा ने गेर। जे विद्ध्यार्थी होने रस होय ते आवे। आने कारणे बिल्खा आश्रम मा एटली बदी गेर समझ थे के ननवाय तो गुरु नी जाहर पुजा बंद करावी दिवसे अने तिये दिवसे गुरु पुणि माने दिवसे बिल्खा आश्रम तरप थे तमाम विद्ध्यार्थियोंने मिठाय नो भोजन आपाज़। ये दिवसे बिल्खा आश्रम में मिठाय बन थे गे। आनना भाय अनो जीवन जाने त्याग नू झीवन छोडवानू जीवन छे छोडवाना ये मना जीवन मा एटला बदा प्रसंगो छे। काण के वारंबार येमनी सामेनो एक प्रश्ण आतो, कस्मे देव आये हविशाम विदेयो, कया देवने माटे हुँआ हवि, एटले के आ जे बदू अरपन करी रहे हो छू, यगनमा जे होम थाये, येमा जे पदार्थ होम आये, येने हवी के छे, आउंक बदू कोने अरपन क कुछा के रहो छे, आने जयारे-जयारे येमने येम लागियो, के हुँँ आनाथी जुदे मार गया चुँ, अथवा तो, आम नही त्यारे-त्यारे, येमने गम्मे एटला विरोद, गम्मे एटला प्रतिरोद, गम्मे एटला जुदा अभिप्रायो, पन येमने येनो त्य इतले नाना भायनुँ जीवन एक रिते त्यागनुँ जीवन छे, यहने एक कहर माडा छे, बैचार प्रसंगोज पूर्ता थाशे, गांधी जी अदेश मा आवि गया आता, अस प्रित्ता निवारण नी हवा आती, नाना भाय नक्के कर्यू, हरी जनने में प्रवेश आप्छ प्रवेश निश्यद नहीं होई, गुरु बहुत नाराथ है, गुरु यह बहुत नाराथ है, गुरु यह बहुत नाराथ है। गुष्ण करें, नाना भाय यह करें, हुँँ कोई विद्ध्यार्थी ने मारे तियाँ प्रवेश माटे आटकाविश नहीं, गुरु ने छोड़िया, बहुत आदर राख्यों, जीवन भर आदर राख्यों, गुरु ने छोड़िया, गुरु दर वर्षे यह जमाना केम एक उत्तम केवनिकार, केवनिनु जीवन जीवव हो है, तो अंदर पन केम पोताना आत्मस्वत्वने मजबूत करूँ पड़े, यह नाना भाय नु जीवन जीवन जे, यह अर्थमा नाना भाय नी आत्मकता, वो नान पात्रा आत्मकताशु नाना भाय भट यह जने ब्रह्मनी उपास्टना करनार ते ब्राह्मन इवा ब्राह्मना ता, यह ने जमाना जे वह तो, के ज्यारे अंग्रेज सरकार होऊ थी, कोई ग्रांट नो थी, कोई मदद नो थी, संस्था चलावी होए, तो काँ कोई तमने दान आपे, अन्ने काँ तमारे दान लिवा माटे, जे श्रीमन तो होए, यह ने पासे जवू पड़े, यह तले नाना भाय यह क्यारेक तो चार महिना, छा महिना संस्था बार्रे होऊ पड़ू, संस्था जम्जम विकस्ती गई, अरवाय यह, गिजु भाय यह, गिजु भाय बदे का, यह बदाये बालवाडी शरू करी, आइसकोल शरू करी, यहने काणे बीजा मानसो रूकाया, बीजी मकानों बांदवा पिड़ा, इटले के पईसानी कायम ख्याँ चाती, पईसानी ख्याती, त्यारे उवी लालच साच्वी ने शिक्षन संस्था चलाववा मागोचो, के बांचोड करोशो, यह भी बांचोड के जे तमारा क्योणीना सिद्धान्तों ने ज मारी नाखे, जे आजे चारे बाजो जुआ मड़ाईशे, हाटडी बांदे ने जे लोको उभाचे, बेठाचे लोको. नानाभाई ने सामे, अबदू खर्ट तो करवानों जो तू, दानमा थी अबदू खर्ट पूरून हो था, बहुच करकसर थी, सादगी थी चलावता था, यह मा यह मनी सामे, एक दर्कास मापावा, मुक्वा मावी, जो तमे गर्भाधान गुटी का बनावी ने वेचो, तो नानाभाई तमारे जे आप पैसानी खेंच रेशने, संस्था चलावा माटे कायब, यह मा थी तमें मुक्त थे जो शो, नानाभाई यह कयू, वू अई शिक्षण नी संस्था चलावा बेट हो शो, शिक्षण नी संस्था, गर्भाधान गुटी का बनावी ने तो यह व्यपारी संस्था बनी जाये, यह मा थी मने भले पैसा मले, यहू काम हूने करू, जो के आजे जे बनी रही हूँ छे, अत्यार्ना भारतना संजोगो मा यहनी साथे आने सरक्खावाजी हूँ छे, यह जमानामा लोट्री नी करती, लोट्री नी टिकेट काड़ो, यह थोड़ुक तो कोईक ने इनाम मले, पड़ तमने खासी आवग थाए, यह जे लोट्री वाड़ा आता है, यह मने यह म कईऊ, नाना भाई, तमें जो आकरो ने, तो लोट्री बहुग खपे, टिकेटों बहुग खपे, अन्ना तमने खुब आवग थाशे, तमें लोट् आवा खोटा रस्ते लई जाओ, अन्ने एनी अरामनी कमाणी माथी, वुमारी संस्था चलाओ, तो इस शिक्षण संस्था नारे, यह दक्षण मूर्ति देव नी उपास नारे, अन्ने यह मने ना पड़ी, त्रिजो किस्व यह ना थी, यह मोटा चे, वड़ताण अन्ने ग पहनोगर राजना दिवान प्रभाशंकर पटणी यह नीड़नायक अता, नानाभय पटणी सहाब नी बहुँन निकट अता, अने जो नानाभय बलामन करे, तो पटणी सहाब केस्ट ने जे मंदिर तरफ आगरहतो, क्या में तमने पैसा आपशू, यह ना तरफ जराक नमे, तो यह मंदिर ने लाब थाए, आ घटना उगनिशोने वीश आसपास नीचे, आती पंचानू वर्ष पेरानी, कितली रकम नी यहमने उफर करवा मा आवी थी, नानाभय तमे जो पटणी सहाब ने आमारी बलामन कर्शो, तो आमे तमने बे लाख रूपी आपशो, आ पंच यहाणू वर्ष पेलाना बे लाख छे, संस्था मा नानाभय यह फाड़ो करवाना जो उपड़त, कोई श्रिमंतो ने मड़वाना जो उपड़त, दान नाले उपड़त, एतली मोटी रकमाती, नानाभय यह कई हूँ, हूँ आओ पक्षपात करीने, एक धर्मनी, एक संस्था ने अन्याई थाए, यह उपग्ड़ू ना भरी शकू, तम्य मने बे लाख रूपिया नी भले ओफर करी, हूँ आन इस्विकारी शकू, मारी संस्था गरीब रेशे, मारी संस्था दान मेडविने चलावीशे, पड़ू खोटू कपग्ड़ू नी परू, आ संस्था ने तेजस्विता नो पाय होईएं चे, मुख्य मानस नी आ मुल्य निष्टा जो होए, तो संस्था तेजस्विरे, काण के यह प्रलोभनों ने वश्ट नत्था दा, एक बिजीरिते पन जो आजेवू छे, के दक्षणा मुर्ती है, शू नवू केरू, दक्षणा जने काका साहिबना और आनन्शंक द्रून आशिर्वाद मिला, प्रसन्नत आमडे, यह केम थायू, काण के ननाबयना साथियो, गिजुबय बदेका, हरभाय त्रिवेदी, ताराबयन मोडक, गोपाड़ा विद्वांस, यह समर्थ मानस हो हता, और ज्यारे बालक ने सोटी वागे चंचमने विद्द्यावे रम्रमय मानताता, यहम वक्तों आखा गुजरात्मान पछि भारतमा पण यह संदेश गयो के बालकining इस अमार्षो नी् बालको ने mano येने माटे एक डोल्टरन नामनी शिक्षन ने योद्ना सौथी वधारे जे अस साधान बन्यू जे गुजरात मा आभी रिते प्राचिनकाड मा रुशियोना आश्रम मा आतू वर्तमान काड मा पेडियोनी पेडियोती जे भुशाय गयोतू ते शिक्षक अने विद्यार्थि आत्मिय संब्द्ध एक परिवार भाव आब धाने काड़ने दक्षन मुर्ती सिद्धिना शिक्रे पोँची सफडता ना शिक्रे पोँची अने आबदू नोनपात्र ये छे के उगनिश्वन दसमा नानभाये संस्थानी स्थापना करी अने उगनिश्वने साधत्री सुध सत्य विश्वरस मा अक्का गुजरात मा दक्षन मुर्टि शिर्तोतनी संस्था बनिगे अभी संस्थाओ नी एक करुणता पणवाये छे आ संस्थाओ ते किएवल डिग्री आपनार संस्था अमुक विशेवर बणावी नाखनार संस्था नाथि आ संस्थाओ विद्धियार्थियोंनु मनुष्य तरीके नुँ घडतर करनारी संस्थाओ अन्य जे मनुष्य नुँ घडतर एक केंद्रमा राखी ने पचे आक्षो बाके नुँ परिगुपर बदु गोठोए जी एवी संस्थाओ चलावनार मानसो नी अध्यत्मिक तानो पन सतत विकास थेया करवा जिये। केंद्ख्षणा मुर्ती तुटी ये पाण संस्था संचालन माटे समझवाजिवाजिवू छे। संस्था संचारन मा ननभाईये पोतेज नवद्यो छे। अमारा काम थी, अमने मलेला यस थी, अमारी आवड़त थी, अमे फाटी तो नोता गया। दक्षणा मुर्ती देवी, दक्षणा मुर्ती जेवी संस्था न विश्थान न पहुंची वड़वा, माटे कारिय करतावना अंतरमा अध्यात्मिक्ताना पाया उंडा नखावा जुए। ते अमारा जीवन मा नखाया ता खरा। अन्य तमें जो, के केवीर ते नाना भाईये एक जाने के कोईक पोताना शरीर उपर छरी चलावीने, पोतानू जाने के एक पची एक ओपरेशन ना, एक पची एक पड़ खोलता जेता हुए। दक्ष्णामुर्ती संस्था तुटी, एनू आ प्रुथक करण, ते संस्था संचालनू व्याकरण छे। अमारा कार्यकर्ताओन घर मां, चात्रालाई मां, रसोडा ने वणांट मां, पुस्तकालाई मां विभागी ओफिसों मां, बद्देज जे अनिष्टनों में विरोद करता ता, ते अनिष्टों पेस्टी गया। अमारा व्यक्तिकत जीवन मां, एज अरिपाए, एज कातिल अरिपाए, पूर जोस्ति दाखल थेगे। अमें शिक्षण शास्त्र ना जेटला प्रियोगो करता ता, तेटला जाग्रती जीवन शास्त्र ना प्रियोगो नहता करता। येने परियना में दक्ष्णामूर्थी तूटी। आह येमनों जे प्रुथकान छे के संस्थानों चणतर और व्यक्तिनों घडतर ये साथे-साथे थोजीए। जो शिक्षण संस्थानी अंदर काम करनार मानस नी अध्यात्मिक उर्जा बत्ति ना जाए। येनी जीवन विशेनी स्पष्टता बत्ति ना जाए। येनी जीवनने जोवानी जे एक सूज अने द्रश्टी छे ए विकस्ति ना जाए। तो आँ आखो मामलों अहंकार्णों मामलों बणी जाए। अने ए संस्ता उपर्थी रूडी रूपाड़े गम्मे एटली होए। अंदर थी उदै खादेला लाकडा जीवी थती जाए। आजे आको प्रुथकाण छे। ये अद्भूत प्रुथकाण छे। अने एतले नानाबाई गुरुने छोड़या, नानाबाई बिजी बदी लालचो छोड़ी, पैसा छोड़या, पोते अवी कोलेनी नोकरे छोड़ी। ये मज अने आ देश मा गांधी जी ने काणने नई तालिम, ये अर्थ मा केवड मेकोलो नो विरोधातो, अंग्री जी केवणी नो विरोधातो, ये मनो तू। जे केवणी विद्यार्थी ना मन, रुदय अने आतने, एक्की साथे केवड़वे, एटले के सर्वांगेन केवड़वनी, तेज साची केवड़वनी इछे। आ नानाभाई ने गड़े उतरू, नानाभाई जेनी शोध करताता, ये एमने देखाय। ये पन देखाय। गांधिजी ने काने, के साची भारत वर्ष गामड़ा माशे। तो ग्राम समाधनी वच्चे जेने, आपने काम करूँ जिये। साथियों माथी कोई तेयार नाथिय। अने नानाभाई, एक ला, आम ला, ये लेके संगड शियों नी पासे, त्याँ आविने, येमने एक शुक्याई, नव पगलू बिरू। जेनी पासे बैंक बैलांच नती, जेनी पासे साथियों नती, जेनी पासे मकान नती, अने जीवन अर्धोतों पुरू थ हीओ छे। ए नानाभाई, आमलानी अंदर ग्राम दक्षणामूर्ती स्थापेँ छे। तिया दक्षणामूर्थी एती है, आमा ग्राम शब्दा उमेर आयो, ग्राम दक्षणामूर्थी, आ आर्थमा एक बिजु मोटु पगलु अतु हो एगनो अपना जोयू के आवी प्रतिष्टीत संस्ता है ये वक्ते एना मकानों ने बदानी किम्मत गणिये, उगनिश्वन साड़ात रिष्मा तो लगभग छो लाक रुपियाना, साधनों, मकानों, आतली प्रतिष्ठा ये वी संस्ता ने छोडू ए अध्यात्मिक बढ़ होय तोर्ष्यक्या छे ये छोडीने गांधी जीना बोल उपर आमलानी अंदर एक नाना गामडानी अंदर पांच जया निवस्तिनों गामत हुए त्या अभीने बेठा एकडे एक थी प्रारम करो, चकाचकी नी वार्था थी शरुआत करी, कांके अमने प्राथ्मिक शड़ा सो पाईती जे रोम नो हितियास भणालनार, महापंडित ये चकाचकी नी वार्था थी आमलामा शरुआत करी पन दक्ष्न मूर्तिन है शाखा तरीके एक वरस दर्मियान यह क्याल आइओ, कि पोता ना सांथितार है तो जुदुर विचार है ईउर्क άरह Kara यह इमने विशे शंका है कि नाना भै ऐएँ थी बदू आम ळाले जेशे आभधी मिलकत आमला ले जेशे आभदा वंडोर आमला ले जेशे कोई नना भाई ने साचा स्वरुक्मा नहीं सम्झीशे क्यों, नना भाई ये एक वरस पची ट्रस्टी मंदलनी बेठक बोलावी, और एक साचो ब्राह्मन, एक ब्रह्मनो उपासक ब्राह्मन, एक साचो क्योनिकार, जे कई शके ए वेने मने कया, आ दक्ष्णा मुर्ती मा थी बद्धूज मारे माटे शीव निर्माईलिया छे, मारे ये माथी पाई भार कशुद जोईतु नति, दक्ष्णा मुर्ती नो समाराल शाहे करेलू, एक काल्पनिक एव चित्र दू, बस मने एक दक्ष्णा मुर्ती नो आ काल्पनिक जे चित्र छे, ये तमे आपो मारे जीवन छे, छोडवानू जीवन छे, छोड़ताज गया छे, अन्ने जेम छोड़ियू छे, गितानी अंदर भगवाने कोल आपो छे, जे अनन्य भावे मने बजे छे, तेना योग अने ख्ष्यमनी चिंता हुँ करू छे, पण आ अनन्य भावे, आ भजू, आभी अंदरनी फोगवाने और खत्रेक श्रद्ध, ये नणन्य भावेना जिवन मां सि, अने यहम्ने केवर दक्ष्णामूर्थि देवझा छबिलाई अने ग्राम दक्ष्णामूर्थि नो प्रारम करना, गामडानी केवर नी केवि भी होय तेनो प्रारम करनार, यह माझे प्रयोगो यह नई तालिम ना प्रियोग वाता है। गुजरात मा नई तालिम ने आविरिते श्थीर करनार। आविरिते प्रियोग शिल अनेक भुमिकाव मती पसार कहीने। यहनू साचु रूप के वुह है शके। यह नानभाय अनन मनुभाय पंचोडिये मले। अने पचीदी मुलशंकरभाय, नप्रभूच, आविरिते शाथियो पने यहनुने मिल्या। अने यह बधाय मलिने। अद्भूत यह नई तालिम नो प्रियोग आधारित नक्षो यहां गुजरात मा स्थीर केरव। आविरिते यहनुने प्रदान चे। एक बिजरिते पाण आने आपने जोगु जुए। के नानाभाय जे रिते विचारे छे। नानाभाय जेरे भावनगर छोडियो। आने आमला आववानू पसंद करियो। त्यारे यहनुने अनेक लोग होए। काणके त्यारे नानाभाय त्यां सुधी मा गांधिजीना केवा थी। बेवरस माटे गुजरात विद्ध्यापिटना। कुल नाएक पन थे आता। आजे जेने आपने वाइस चांसलर कहिये ची। स्वराज पछे दोट पणा बेवर्ष माटे डेबरभाय ना प्रदानम नल्माँ शिक्ष्ण मंत्री पण थे आता। पने यहनुने लाग्यू, मारू काम मारा विद्ध्यार्थियो वच्चे छे, यह मारे करू जी। इतले ज्यारे यह मना विद्ध्यार थियो माध्यमिक्षडा माध्य आमलानू काम यह माध्यमिक्षडा करक्सानू छे तो यह मने लागियु के हाए उच्य सिक्षण नू काम करूँ जे उच्च सिक्षन नू काम करवा माटे, ये वक्ते पन अनेक लोगोई आमंत्रनापितु कमारे तेया फरदूप जमिन चे, पाने चे वगेरे, त्यारे ये मने सनोसरामा लोगभारती नामनी संस्था शापी, अने लोगभारती नी संस्था स्थापती वक्ते, नानाभाई नी एको तेर वरस नियाती, आमने त्रीजू पगलू करिऊ, के नई तालिम प्रमाणे नू उच्चे शिक्षन के हुँ है, अल्बद आत्मकाथा मा ये नू वणन प्रमाणमा मर्या दिच्छे जेत्टू दक्षणामुर्ती नू वधार भीगते छे, पान केवने नू एनो नक्षो लुगभर्ती द्वारा पायो। ये तपास्वा जेवुँ छे के एको तेर वर्ष्णी उम्रे माना सामाइन देते निवरुती तरफ उडे, त्यारे ये नौ प्रयाण करे छे, अन्ने नौ प्रयाण एक अद्भूतरी ते येमने आ लुगभर्ती ना पाया, लुगभर्ती येटले केवी होय। लुगभर्ती शेने माटे छे, येना आदर्शो आपए। येटले उमाशंकर जोशिये, नाना भाई ने अंजली आपता कहुँ छे, के नाना भाई जेवा पूर्षो ना, जीना, विवेक भिर्या वर्तनमा, धर्मनू व्याक्रण जे नाना भाई भाउनगर्ना माराजाने, येमने तिया कुत्री हती अने गलुडिया बहुछ सरस अता, अने गमी गया, पन विद्यार्थियोंने ये बहुछ गमता था, अने लेवा आवनारा जे शिकारी होता, येमने दबान कर्यू अने पच्छितों बढ़जबरी करवा अने भाउनगर्ना माराजन आपड़ी दिति के कुत्री नहीं आपए, गलुडिया नहीं आपए, आ आत्मबळ, आमला मा बेठा, गमलो नामनो एक बारबटी होतो, एक गमला ये गामना, किटलाक, समरुद्ध, खेडुतोंने मारबानो नक्की करेलू, नाना भाई ने खब पड़ी, आम गमलो ज्यांती आववान होतो, त्यां रात्रे, अन्दारामा मात्र पंचियों पेरू छे, आने जनोई छे, आने येमना साथिदार हो छे, गमलो आभी रहो छे, आने जुए छे के नाना भाई छे, पन उड़कतो न थिये जी के इतला अन्दार हो छे, कौन छ तो के हूँ नाना भाई, तो के नाना भाई मारे तमने काई नथी करू, तमने अटी जाओ, मने गम्मा जवादो, नाना भाई के छे, आ गम मारू छे, जहां सुधी हूँ जी उतो छे, त्यहां सुधी हूँ तमने गम्मा नहीं जवादो, तो मारा शबू उपर्थिज जई एक गेमलो पाच्छो बढ़िए। त्यारे नानाभायशू कयो तो आ गाम मारू छे। आ गाम ना एक एक नागरेक ने बचावो एक मारो धर्मा छे। आग किविले ते आए बधु शक्या बने छे। आजे आपने माध्यमो नो विचार करिये छे। त्यारे अंग्रेजी माध्यम बाऊज तोज केंद्र सरकार्त रप्थी मदद मड़ाय हुग तो। ये वो एक कोर्स हो तो। नानाभाय ये कयो आमने बधु मान्या छे। अमारा विद्यार थी हो मात्रू भाष्यमाज बनशे। ये वक्ते उगनेशोने साइटास पास केंद्र सरकारत रप्थी त्रन लाख रुपिया नी मदद मड़ते थे। ये मने डॉक्टर स्रीमाली त्यारे केवनी मंत्री आता भारत ना ये मने कयो तमारो अभ्यास्क्रम शुद जोयतू नथी अमें जे एकबे मकान बाइद्या छे ये पन तमने पाच्छा आपी देजे। आ केवाने इम्मत आमाटे कुटम माँ नाती माँ समाज माँ आक्खा जाहेर जीवन माँ नाना भाई जे आत्म बढ़ बतावे छे ए आत्म कथा माँ पदे पदे आपने जुआ मड़ा छे. एक पहलोपन किश्वा मजाना छे कि नाना भाई एकवार भावनगर माँ आताने ह्रिजन वास मां गया गेरा आएवा राद्र ह्रिजन वास मा बदृ वा तो करी ने नेन,मली नेन, एक मना पतनी अज्वाडी भा ये अज्वाडी भाई कई हो कि ह्रिज घिन वासमा थे आयए अज्वादी बता मानता एज्वास प्रिष्ट थामान इतले नान बया किए कि स्नान करने पच्छी घर्मा आवो नना भाय के वके आत्पक्दोईश स्नान न थी करवानों काण के वुँ रिजन वासमा गयो अटले अपड़ाय गयो युँ मान तो न थी तो अजवाड़ी भाय अपना अग्रा राख्यो को तो तमने घरमा नहीं आवा दो नना भाय के एक कोथलो आपो आजवाड़ी भाय कोथलो आपो जनन अगण आगलना भाग मां उटो हना अटो एना उपना नना भाय कोथलो पाथरी ने स्विए थोड़ी भाड़ी हने अपने बिज्व ले पाथरी निया आए वा सबगा आप अग्रो-एन युश अवने आपने अजवाड़ी भाग हने प्रजबरी आयम के करूज जुए यो दबाण करूनोतु अने क्रमश अजवाड़ी बन बढ़लाया ए अजवाड़ी बाप पच्छी आ बद्धा माती मुक्त थे गया आ घर थी लईने समाज सुधी कि विरते एक उत्तम केवनी कार आ बदू करी शके एटले चुनिलार मढिया आ अजवाड़ीन ंञा अटमकाथ वाँच एक बन्ढ़्खोर मरजादी ना होए जो बंडखोर होई तो यह मर्जादी ना होई और मर्जादी होई तो बंडखोर ना होई नाना भाई नी अंदर आएक विशिष्ट यह संयोजन थाई होचे के प्राचिर मुल्यों नी यहमने बराबर खेवना छे और अर्वाचिन जीवन ने यह बराबर समझे छे आजे बनने वस्तु भेगी थाई चे नाना भाई माँ दर्षय के मनुबय पंचोळी यहमने कद्बूत अंजली आपी चे के नाना भाई माँ सिद्धान्त और व्योवाण नो जे संयोजन नतु जे समनभय अतो जे सम्तुला नतु यह में बिजा कोई नामा जोई नती आ प्रकारे आ आत्म कथा ए आत्म निरिक्षण माँ थी केडवायली जागरूति माँ थी संस्था क्यारे तूटे चे गुजरात नी केड़णी ना इतियास मा आ एक अमर पुरुष्ट छे के एक मानस किवरी ते संस्था उभी करे किवरी ते सिद्धान तो जाडवे अने आ आत्म कथा आपने केम अपिल करे छे आपने एक समझवाजेव जे आत्म कथामा किटलाक गुजराती मा एवा जानिता लेकको छे के जेमने आत्म कथामा पुतानो अंकारत प्रगट करें जाने पुताना थी मोटू कोई छे अद्ने आत्म कथामा सत्य पृति अने पारदर्शक्त ये मुख्य निशान चे तमे सत्यने संपुण पणे ना पाली शेक्ता हो पड़ सत्यने पालवा माठे तो प्रेत्न शिलो हो जे अने पारदर्शक्त तमे कशु छुपाओ नहीं कशी अतिश योक्ति ना करो अतिश योक्ति ये पन सत्यनुखंडांचे तमे आप वड़ाय करो ये पन सत्यनुखंडांचे तमे जे क्यवाजे उओ है जेम नाना भाई ये पोतानी बागाय पोतानी अर्ण आवड शरु आत्मा पोते करेली भूलो निस्वंकोच पने प्रगट करीछे अरे येमना बैपत्नी ना उसान थेया अने त्रीजी वकट लगना करवा के नहीं अने येमने सम्मति आपी त्यारे आत्मकता में लगे छे के हूं बार्थितो जे बोलता होतो पाण मने परणवानी वास्टना आती माटे जूंतरी जीवार परिणा आज स्विकार करवो ये पारदर्शकता चे येमन थी अध्यत्मिक तानो विकास थाए छे येटले आ गुजराती भाशानी अद्बुत आत्मकता चे जो के आत्मकत आत्यार तो ये वधारे चर्चा न थी करतो पन बहुत साधी भाशामा पन ये भाशामा जे सचूरता चे ये गुजराती तळपदा काठिया वड़ी गध्यनी चे अने येना केनानी जीवन नी एक अध्यत्मिक तानो बाल चे आमान जो ये के चे संस्ताव मठ बने चे त्य प्राण उडी जाये चे अने खोखू गंधावा लागे चे बल-बली संस्ताव मठ बने चे अने अमें सो उच्च जीवन ना पूझको बनवाने बडले अक्कल वशियारी ना पूझको बिन्या येने कारने संस्ताथ उटी आवी पारदर्शक्ता अंदर अने बाहिया बनने द्रश्टी ये पारदर्शक्ता अ माटे हूँ जराय अतिशक्ति विना कैश के गांधी जी नी आत्मकथा पछिनी आ नोनपात्रा आत्मकथा अचे येने वातनार ने माटे ये प्रेणादाई बन्छे येतलूने पंडे सुखलाल जीये कयो चे अ आत्मकथा वातनार जीव पर ए नानाभाई नी ने पन गुजराती नी पन एक नोन पात्र आजेई प्रस्तुत, भहिश्यमाई प्रस्तुत रे एवी अध्भुत्न आत्म कथा छे। ए अर्थमा नानाभाई गुजराती भास्ट्याने अने आपना सव उपर मोट्टु रून आपूछे एमुमानुछु। अबा नानाभाई ने आपने फरी-फरी वांचिये एमनो अन्यसाहिते पनवांचिये। स्वाध्याय तीवी